हेलो इंडिया मैं हूँ शुबोजीत स्वागत है आज की वीडियो में तो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि ट्राई ने एक लेटर इशू किया है सारे जो टेलेकम कमपनीज है जो लोग घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं रिटेलर्स भी बंद है रिचार्ज नहीं कर पा पा रहे हैं तो उनके लिए कुछ ऐसा प्लैन लाए तो दो फॉर्टी एट आर्ज में या फिर एक दो दिनों में यह अपडेट निकलेगा तो मैं वीडियो बनाऊंगा तो जो अपडेट निकल के आ रहा है वो कि Airtel और BSNL ने रेस्पांस दे दिया है वो अपना प्लैन एनाउंस कर दिया है और Jio और Vodafone ने भी बहुत एक्साइटिंग और बहुत अच्छा इनिशेटिव लिया है बहुत अच्छा ओफर उन्होंने एनाउंस किया है तो देखते हैं वीडियो को पूरा अंतक देखिए क्या-क्या वो अफर्स हैं तो उससे पहले मैं और एक जानकारी देना चाहूंगा जो टोटल इंटरनेट यूजिज है वो 30% बर गया है जो के लोगडाउन का जो एमर्जेंसी का सिचुईशन है लोग जयाता से ज़ादा इंटरनेट इस्तेमाल कर रहे हैं जिसकी वेज़े से 20% का गिरावट देखने को मिल रहा है इंटरनेट स्पीड का जो आप भी एक्स्पिरियंस कर रहे हैं शायर तो इस वेज़े से यूट्यूब नेट्फ्लिक्स और जी फाइब का जो स्ट्रीमिंग क्वालिटी है वो 480 पी में घटा दिया गया है यानि के आप 480P से ज्यादा क्वालिटी में आप वीडियो देख नहीं सकते तो अभी आप चेक कर सकते हैं यूट्यूब का जो 3 बटन है वहां पर जाके क्वालिटी में जाके देखिए आपको 480P से ज्यादा नहीं मिलेगा कोई भी वीडियो म उन्होंने उनका जो स्टेटर्स है वाट्सप स्टेटर्स वो पहले 30 सेकंड्स का आजा था अब वो घटा के 15 परसंट कर दिए गया है तो चलिए देखते हैं न्यूज हमारे पास क्या-क्या है तो एर्टल ने अपना वो ट्राइ के जो लेटर है उसका रेस्पॉंस देते ह आपकोए एर्टल ने अपना वैलिडिटी एक्स्टेंशन किया है जो के है 17 एप्रील तग यानिके 17 एप्रील तग आपका जो भी सिम कर्ट है उनका वेलिडिटी रहेगा और जो सिम कर्टिम नहीं थे वह भी चालो हो जाएगगे तो इनमें आपको क्या-क्या मिल जाएगा इन में आपको मिल जाएगा incoming और outgoing call free और 10 रुपे का यानि के 10 रुपीज का balance भी आपको मिल जाएगा ताके आप emergency में कोई भी call कर सकें तोरा बहुत जो recharge एकदम ही नहीं कर पा रहे हैं उनके लिए उसके बाद आता है BSNL तो BSNL भी यहां पर बहुत अच्छा initiative लिया है उस response में तो BSNL ने अपना validity extension किया है 20 April तर इस 2020 में 20 April तर validity extension मिल जाएगा उसमें भी आपको outgoing और incoming calling facility मिल जाएगा जहां पर भी 10 रुपीज का balance आपको provide कर दिया जाएगा तो इन दोनों में एक चीज common है एक जीज ध्यान रखना है आपको जो SIM cards बहुत दिनों से active नहीं है यानि के सोच लिजिए 3 months, 4 months या फिर एक साल के अंद एक साल तक वो SIM active नहीं है तो वो SIM active नहीं होगा वहाँ पर आपको ये offer नहीं मिलेगा ये offer उन्हीं लोगों के लिए है जो जिनको बहुत ही जरूरत है इस्तमाल करना चाहेंगे और जिनका SIM card हल फिलाग में inactive हुआ है रिचार्ट नहीं कर पार रहा है जो अभी lockdown का situation है उस period में जो SIM cards inactive हुए है उन SIM cards के लिए ये offer लाया गया है तो next जो news है वो है Jio ATM रिचार्ट जिहां मिलकुर Jio ने एक बहुत अच्छा announce किया है यहाँ पर Jio में आप Jio SIM का Jio number का रिचार्ट कर सकते हैं ATM में जाकर तो ये मैं आपको step by step बता रहा हूँ आपको ATM में जाना है अपने नजदिकी कोई भी ATM में to do a card ये लिचार्ट करना है उसके बाद आपको option मिलेगा recharge का तो वहां पर क्लिक करके आपको अपना plan यान के जो recharge plan है वो अवो अपर करना है कितने रूपय का आप रिचार्ट करेंगे तो उसके बाद आपका जो pin का नफर्म करने के बाद आपका जो PIN है वो एंटर करना परेगा उसके बाद आपका रिचार्ज हो जाएगा इसके लिए ATM में कोई भी पैसा होने की जरूरत नहीं है पैसा नहीं भी होगा तो फिर भी आपका रिचार्ज हो पाएगा तो अगला जो अपडेट है वहाँ पर Vodafone ने लाया है एक बहुत अच्छा आफर 95 रूपीज में आपको 56 डेज का वैलेंटी मिल रहा है जहां पर आपको 74 रूपीज का टॉप टाइम और 200 MB का डेटा मिल जाएगा तो यह बहुत अच्छा आफर है तो वीडियो को यही पर खदम करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए और ऐसे वीडियो अगर देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्स्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूँए चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में जैने में